और श्रावस्ती जिले के थाना मल्हीपुर क्षेत्र के बालापुर से हैरान करने वाला मामला सामने आया है। बिस्कुट चोरी के आरोप में नाबालिग बच्चे को खंबे से बांधकर तालिबानी सजा दी गई और बच्चे की बेरहमी से पिटाई की गई, जिसका वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है। तो बच्चे पर बाबूराम नाम के दुकानदार के आरोप लगाया गया है। बताया जा रहा है कि माता पिता के हस्तक्षेप करने पर दुकानदार ने उनके साथ भी अभद्रता की, तो पुलिस के संज्ञान में आते ही नाबालिग बच्चे के आजाद किया गया। तो इस पूरे मामले पर अधिक जानकारी के लिए हमारे साथ श्रावस्ती से संवाददाता के के यादव जुड़े हुए हैं, उनसे जानेंगे। जी बताइए, क्या कुछ मामला है?
जी बिल्कुल, जैसा कि मैं आपको बता दूं, ये मामला श्रावस्ती जनपद के अंतर्गत थाना मल्लीपुर के बालापुर गांव का है, जहां पर एक लड़के को दो रुपए के बिस्कुट के चोरी के इल्जाम में उस बच्चे को दुकानदार ने बंधक बना लिया था और काफी उसको मारा पीटा था। तो जब उनके माता पिता ने इस मामले में हस्तक्षेप किया तो उनके साथ भी बदतमीजी की गई। ये मामला जब पुलिस के पास पहुंचा तो बच्चे को छुड़वाया। जी और ये
यादव जी, आगे इस पर क्या कुछ कार्रवाई की गई है, प्रशासन इसे कैसे देख रही है?
जी बिल्कुल, ये पुलिस में मामला जब पहुंचा है तो पुलिस ने कार्रवाई किया है और कई मामलों में आ, मुकदमा भी जो है पंजीकृत किया गया है मैम।
बताया जा रहा है कि बच्चे के माता पिता के साथ भी अभद्रता की गई थी।
जी बिल्कुल, जब जब बच्चे के माता पिता को ये जानकारी मिली और वहां पहुंचे हैं, बच्चे के पास में देखा तो सब उसको बांधे हुए थे और तो जब माता पिता ने हस्तक्षेप किया तो तो उनके साथ भी जो है आ, उन लोगों ने थोड़ा बदतमीजी।
इस वक्त बच्चे की क्या स्थिति है? जी के के यादव जी, इस वक्त बच्चे की क्या स्थिति है?
बच्चा तो फिलहाल ठीक है जी, बच्चा तो फिलहाल ठीक है, बच्चे को पुलिस ने छुड़वा लिया था।
और इसे तालिबानी सजा कहा जा रहा है, तो आगे इस पर आपको लगता है कि क्या कुछ कार्रवाई कैसे की जा सकती है?
जी बिल्कुल, जैसा कि आ, पुलिस ने जो है मामला दर्ज कर लिया है कई धाराओं में और अब तो ठीक है फिलहाल, बच्चा भी अपने घर में है, ठीक ठाक है जी।
जी ठीक है, के के यादव जी हमारे साथ जुड़ने के लिए और अधिक जानकारी देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद आपका। और अब बढ़ते हैं अगली खबर की ओर।